आपने अक्सर महिलाओं और लड़कियों को पैरों में चांदी की पाइल पहने हुए तो देखा होगा अपने घर में भी कई बार देखा हो गा, लेकिन क्या कभी आपने सोचा कि आखिर क्या वजा है कि लड़कियां और महिलाएं पैरो में चांदी की ही पाल पहनते हैं, सोने की क्यों नहीं पहनते, तो इसके पीछे हमने पढ़ताल की तो पता चला कि चांदी जो होती ही वो चांदी में चंद्रमा का वास होता है, चांदी ठंडी होती है, चांदी पैरों में पहनने से ब्लड सर्कुलेशन भी सही रहता है और पैरों के जर्य ठंडक पूरे शरीर में साथ ही दिमाग में भी जाती है, उन्होंने बताया कि हिंदू धर्म में सदियों से पैरों में चां और कमर के ऊपर हमेशा सोना पहना जाता है जैसे अंगूठियां चेन और यहां तक की कान में जो बालिया पहनी जाती है वो भी सोने की ही पहनी जाती है आईए जानते हैं क्या कहते हैं सर्राफा वैपारी के की पहन जाती है यह परमत्रा वर्शों से चली आ रही है और चान्दी की विछ्षिया भी पहनी पहरों में पहनी जाती है उसके पीछे कई रिजन उपित्त माना गया है और कमर के नीचे का हिस्सा चांदी पहलेंके के लिए अवर सोना गरम गोनों का जो वह स्य होता है और आ समकी जो हों पहुत पहुत रहता है और साम noス on क्यों की नहीं भी सोच शोना नश्य्मी जी का रूपा बना गया एक द्रूप अजयाता है उसे वृष्मी जी nuovo श्यूर को altri नुराज होने का पेरो में चांदी की पायल पहने जाने के पीछे यह कहानी है लखनोव से अंजली सिंग राजपूत की रिपोर्ट न्यूस एटीन